अगर आपको emergency में loan चाहिए तो आज कल काफी सरे market में loan application महजुद है जिसके बदलों आप loan application चुटकियों में ले सकते हो बट यहाँ पर ध्यान देनी वाली बात यह है कि अगर आप ऐसे तैसे application में यानि की verified नहीं हुआ application में जाके verified अगर जिस company में नहीं हुआ है वो company में आपको सबसे पहले ध्यान देना होगा आपका interest rate कितना है या फिर जो आप EMI डालोगे आपको पता नहीं होता आपको बोलेंगे कि आपको हर महली यतना दाला है और आपको पता नहीं होगा आप double देदोगे या फिर ज्यादा भी देदोगे लेकिन कम interest के साथ suddenly personal loan emergency में आप आपको कैसे चाहिए मैं आपको इस वीडियो में practically एक application है एक company का मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला ते चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले आपको यह application को डाउनलोड कर लेना हुगा इसके बाद आपको इसे open पर क्लिक करना है आपके समने इस तरीके का interface आएगा आप यहाँ पर बस स्क्रोल कर दीजे इसके बाद continue यहाँ पर continue इंगलीज पर क्लिक करेंगे आपका mobile नमबर डालेंगे प्रोसीट पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर allow पर क्लिक करेंगे कौन सा SIM में करना चाहते हैं यहाँ पर आप सेलेट करेंगे इसके बाद continue आपका full name डालेंगे एच पर your pen card इसके बाद pen card नमबर डालेंगे नीचे टिक करेंगे इसके बाद submit इसके बाद pin code और date of बाद सेलेट करके next पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुतना amount का आपको loan लेना है आप कितना amount का eligible हो यहाँ आपके सामने आ जाएगा यहाँ पर आपके एक option मिलेगा get into click आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपके सामने complete ekyc का बटन आपके बाद से यहाँ पर क्लिक कर देना है और अभी देखते हैं कि कौन सा step आता है अपना अधार कड को verify करने के लिए नीचे आएंगे complete your अधार kyc पर क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर टिक करेंगे और प्रोसीट टो डिजी लगर पर क्लिक करेंगे अधार काड नमबर डालेंगे इसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करके आपके अधार काड के जो mobile नमबर रेइस्टर होगा उसमें OTP आएगा ODP को verify कर लेना है OTP verify करने के बाद next step में यहाँ पर आपको six digit का अपना digital order का password डालना होगा यानि कि pin नमबर डालना है आप भोल गए हैं तो यहाँ पर forget पर क्लिक करके उससे set भी कर सकते हैं हमको पता है यहाँ पर डालके हम continue पर क्लिक करते हैं इसकी बाद allow पर क्लिक करेंगे देखी success आ चुका है यहाँ पर हम देखेंगे bank account नमबर डालेंगे इसकी बाद IFC code डालेंगे और continue पर क्लिक करेंगे जैसे आप confirm करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देखेंगे you were doing great so far आपके सामने फिस से आ जाएगा आपके account में एक रुपे deposit हो जाएगा इसकी बाद आप यहाँ पर फिस से get into जिट पर क्लिक करेंगे अपना एक photo यहाँ पर selfie डालेंगे अपना अधारकर फ्रॉट वाला यहाँ पर क्लिक करेंगे यानि कि आपका अधारकर नमबर लिखना ह है और ट क्लिक motivate करना होगा अधारकर का फ्रॉन्ट साइट का अगर आपके पास all ready है तो उप्लोड पर क्ली करके भी अफ्लोड कर सकते हैं इसके बाद आधारकणब बेक का भी आपको सेम करना है इसके बाद कन्टिनु इसके बाद next step में आपका full address दरना होगा इसके बाद next करना है आपका monthly income कितना है यहाँ पर select करेंगे company कर नाम आपके पास है तो डाल यह नहीं तो आपका दुकान कर नाम डाल दीजिए इसके बाद आप क्या काम करते हो यहाँ पर क्लिक करके आप सेलेड करोगे इसके बाद बस एक ही स्टिब बाकी है बस आपको यहाँ पर वीडि़ो को लाइक करें चलल आपको पहली बारा है तो चलल आपको सबस्काइब किजिए